Hello everyone, welcome back to VIP Topper Classes. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कवि परिचय केशवदास जी का। ये कवि परिचय क्लास नाइन्थ से क्लास ट्वेल्थ में पूछा जाता है एग्ज़ाम्स में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसा कवि परिचय बताएंगे कि जब ये आपके एग्ज़ाम में आए तो आप इनमें से अगर थोड़ा बहुत भी याद रखेंगे तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। हमारे द्वारा ये बताया गया कवि परिचय बहुत इजी है, लेकिन अगर आप टॉप करना चाहते हैं, हिंदी जैसे सब्जेक्ट में 95 से ज़्यादा नंबर लाना चाहते हैं, तो अगर आप इस तरीके से लिखेंगे तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ये बहुत ही यूज़फुल रहने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कवि। तो हमारे कवि हैं केशवदास जी। ठीक है, तो जब भी आपका कवि परिचय आए तो आप उसमें दो रचनाएं अवश्य लिखिए, या ये तो क्वेश्चन में पूछ भी लेता है कि कवि की दो रचनाएं और उनका कवि परिचय, तो दो रचनाएं लिखना ज़रूरी रहता है। तो हम यहाँ पर आपको तीन रचनाएं बता रहे हैं ताकि अगर एक भूल भी जाए तो दो अवश्य लिख कर आएँ। ठीक है, तो इनकी रचनाएं हैं कवि प्रिया, रसिक प्रिया और रामचंद्रिका। ठीक है, ये तीन रचनाएं हो गई केशवदास जी की। अब हम किसी भी कवि का कवि परिचय लिखते हैं तो उसमें भाव पक्ष और कला पक्ष लिखते हैं। ठीक है, तो क्या रहता है कि जब हम भाव पक्ष लिखते हैं तो उनकी पंक्तियों में किस तरीके के भाव देखे गए हैं उस तरीके का वर्णन करते हैं। तो हम यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट बनाकर लिखेंगे रस। अब हम इसमें लिखते हैं, वर्णन करते हैं कि केशवदास की रचनाओं में परिस्थिति के अनुसार रसों की निष्पत्ति हुई है। श्रृंगार का वर्णन उत्तम है एवं वियोग और संयोग दोनों पक्षों का वर्णन उत्कृष्ट है। श्रृंगार मतलब ये श्रृंगार रस है और वियोग और संयोग इसके दो भेद हैं, तो इनका वर्णन भी बहुत ही सुगमता से किया गया है। ठीक है, वीर रस का प्रयोग पात्रों के संवादों में हुआ है और शांत रस निर्वेद की दशा में है। ठीक है, तो जहाँ पर हमें पता है कि जहाँ पर निर्वेद नामक स्थायी भाव होता है वहाँ शांत रस होता है, तो इनकी पंक्तियों में कहीं कहीं शांत रस देखने को मिलता है और अगर पात्रों में संवाद है तो वीर रसों की वहाँ पर निष्पत्ति है। ठीक है, इसके बाद सेकंड है नीति तत्व। तो केशवदास जी दरबारी कवि थे, ये आप लोग याद रख लीजिए क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है। क्योंकि तीस नंबर के ऑब्जेक्टिव आ रहे हैं तो इस तरीके का ऑब्जेक्टिव भी आ सकता है कि केशवदास जी कैसे कवि थे खाली स्थान में, है ना? तो ये हम लिखेंगे सेकंड पॉइंट नीति तत्व में कि केशवदास जी दरबारी कवि थे, अतः उनकी रचनाओं में नीति तत्व की प्रधानता है, इनकी कविता में नैतिक मूल्यों की रक्षा की गई है। ठीक है? थर्ड हम लिखेंगे अर्थ गांधीर्य। केशवदास जी के द्वारा प्रयुक्त संवादों के अर्थ में गंभीरता है। अगर आप उनकी पंक्तियाँ पढ़ेंगे तो जानेंगे कि उनके पंक्तियों में, उन पंक्तियों के अर्थों में बहुत ही गंभीरता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कला पक्ष। कला पक्ष में हम लिखेंगे कि कला पक्ष में हम लिखते हैं भाषा शैली, अलंकार योजना, छंद योजना, ये सब हम उनकी कला पक्ष में लिखते हैं। ठीक है, और मैं आपको बता दूं कि मैंने इतना बड़ा इसलिए वर्णन किया है कि यदि आप क्लास में टॉप करना चाहते हैं इस तरीके से ही लिखें। मैं ये नहीं कह रही कि आप पॉइंट बनाकर इसी तरीके का लिखें, लेकिन अगर आप इनमें से इन्हीं पॉइंटों का वर्णन कर दें, जैसे अगर आपको कुछ याद नहीं आता है, आप कमज़ोर छात्र हैं, तो आप ये भाषा शैली, अलंकार, छंद योजना, इन्हीं सबको मिलाकर एक ऐसा कला पक्ष बना सकते हैं कि जो भी बेस्ट लगेगा। लेकिन यदि आप टॉप करना चाहते हैं तो इसी तरीके से लिखिएगा। मैंने खुद अपने बोर्ड एग्ज़ाम्स में ऐसा ही लिखा था और मेरे 94 नंबर आए थे हिंदी में, जिसमें से कि तीन नंबर के ऑब्जेक्टिव गलत थे, बाकी तीन नंबर मेरी ग्रामर में कटे थे। ठीक है, तो आप लोग बहुत अच्छे से लिखिएगा, आप लोग क्लास में टॉप ज़रूर करेंगे। ठीक है, तो हम कला पक्ष में फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे भाषा। तो केशव ने अपने ग्रंथों की रचना ब्रज भाषा में की है। आप ये कुछ पॉइंट याद कर लें, जैसे कि उनके ग्रंथों की रचना किसमें हुई है, ब्रज भाषा में, तो आप ये ब्रज भाषा ध्यान रखेंगे। ठीक है, अब हम देखते हैं कुछ रचनाओं में संस्कृत के प्रभाव दृष्टिगोचर होते हैं, लेकिन जब आप उनकी पंक्तियां पढ़ते हैं तो आपको वैसे भी बहुत सारा ज्ञान हो जाता है। ठीक है, सेकंड है शैली। तो इन्होंने अपनी रचनाओं में प्रबंध शैली एवं मुक्तक शैली को अपनाया है। अलंकार प्रधान और व्यंग प्रधान शैली को भी महत्व दिया है। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं अलंकार। तो केशवदास जी ने उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा एवं अतिशयोक्ति अलंकारों का प्रयोग किया है। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे कि अलंकार किन किन पंक्तियों में है। आप जब पंक्तियां पढ़ें तो आप उन पंक्तियों को पढ़ते समय ही ज्ञात कर लें कि यहाँ पर कौन सा अलंकार है, तो आपको कभी कभी भी कभी परिचय लिखने में दिक्कत नहीं जाएगी। ठीक है, फोर्थ लिखेंगे छंद योजना। तो आपने अपनी रचनाओं में दोहा, कवित्त, चौपाई, सोरठा आदि का प्रयोग किया है। केशव लक्षण ग्रंथों के रचयिता रहे हैं, अतः उन्होंने छंदों, शैली, रस निष्पत्ति आदि पर नए नए प्रयोग किए हैं। इस तरीके से आप कला पक्ष लिखें।
मुझे पता है ये थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन आप बहुत अच्छा लिखें, आपको पूरे नंबर ज़रूर मिलेंगे, ये मेरी गारंटी है। और मैं इतना बड़ा बता रही हूँ तो मैं कुछ आगे लेवल का ही बता रही हूँ। क्या होता है कॉलेज वगैरह में ज़्यादा नंबर का आता है तो अगर आप कॉलेज में हैं तो भी आप ये लिखेंगे तो आपको छः से आठ नंबर मिल जाएँगे। लेकिन अगर आप स्कूल में हैं तो आप इनमें से कुछ कुछ छांट कर भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब लास्ट में हम लिखेंगे साहित्य में स्थान। साहित्य में स्थान में हम लिखेंगे कि केशवदास जी हिंदी के प्रमुख आचार्य थे। उनकी समस्त रचनाएँ शास्त्रीय रीतिबद्ध हैं। नीति निपुण, निर्भीक एवं स्पष्टवादी केशव की प्रतिभा सर्वोन्मुखी है। ठीक है, तो इस तरीके से आप ज़रूर लिखें, आपको पूरे नंबर मिल जाएँगे। अगर आप क्लास में टॉप करना चाहते हैं, बेस्ट लिखना चाहते हैं, तो ये कवि परिचय आप लोगों के लिए बहुत यूजफुल है। आशा है आपको ये बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको ये अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल में अपना सपोर्ट बनाए रखें। इसी तरीके के वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। हम कवि परिचय, लेखक परिचय की पूरी सीरीज़ लेकर आ रहे हैं, तो आपको जो भी कवि परिचय जिस भी कवि का चाहिए हो हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आशा है आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप किसी और टॉपिक में वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Thanks for watching.